Hello friends, welcome to my YouTube channel eforenglish and I am Mohd Akram. Friends, आज मैं आपके लिए फिर से कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड्स लेकर आया हूँ, यानी वो वर्ड जो हमें बहुत ही डाउट करते हैं और बहुत ही कंफ्यूजिंग करते हैं, जिनको यूज़ करने में हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो इन सभी वर्ड्स को मैं लेकर आया हूँ और आज हम देखेंगे वन बाय वन इनको किस तरह से यूज़ करना है और सभी अपने डाउट्स जो है हम क्लियर करेंगे। So let's start it.
Friends, आज हम डिफरेंस जानेंगे वुड वर्सेस विल का। फ्रेंड्स, वुड का हम यूज़ करते हैं प्रेजेंट और पास्ट के लिए, यानी जो समय चल रहा है और जो समय बीत गया है, और विल का हम यूज़ करते हैं फ्यूचर के लिए, यानी आने वाले समय के लिए। फ्रेंड्स, वुड के साथ में जो साउंड आता है या ता या ती का या गा या गी का आता है, लेकिन विल के साथ में हमेशा गा या गी का ही साउंड आता है। मैं आज मूवी देखने जाऊंगा। I would go to watch a movie today. तो फ्रेंड्स, हमने आज का जिक्र कर रहे हैं, अभी का, तो हम इसलिए वुड का यूज़ करेंगे। मैं अभी खेलूँगा। I would play right now. Friends, अब हम यूज़ सीखेंगे वुड को पास्ट में कैसे यूज़ किया जाता है, यानी बीते हुए समय के लिए। मैं आपके घर आता लेकिन बारिश हो गई। I would come to your home but it started raining. आप इसको इट स्टार्टेड टू रेन भी लिख सकते हैं। मैं आपको फ़ोन करता लेकिन भूल गया। I would phone you but I forgot. Friends, अब हम यूज़ सीखेंगे विल का। मैं कल आपके घर आऊँगा। I will come to your home tomorrow. वह अगले साल खेलेगा। He will play next year. Friends, अब हम यूज़ सीखेंगे would be versus will be. Friends, would be का हम यूज़ करते हैं जब हम किसी को देख करके इमेजिनेशन करते हैं, जैसे कि हमें बोलना हो वह डॉक्टर होगा या वो इंजीनियर होगा, किसको देखकर हम आइडिया लगाते हैं, तब हम Would be का यूज़ करते हैं। और पास्ट के लिए हम यूज़ करते हैं जब हम बोलते हैं तुम डॉक्टर बने होते या तुम सिंगर बने होते। वह डॉक्टर होगा। He would be a doctor. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम क्या कह रहे हैं, वह डॉक्टर होगा। यहाँ पर हम आ, मतलब कंफर्म नहीं है, उसे देख के लग रहा है शायद वो डॉक्टर होगा, इसलिए हम यहाँ पे Would be का यूज़ करेंगे। वह एक इंजीनियर होगा। He would be an engineer. वह टीचर होगा। He would be a teacher. Friends, अब हम देखेंगे इसको पास्ट में कैसे यूज़ करते हैं। वह डॉक्टर होता। He would be a doctor. वह एक इंजीनियर होता। He would be an engineer. वह टीचर होता। He would be a teacher. अब हम यूज़ सीखेंगे Will be का। वह डॉक्टर बन जाएगा या डॉक्टर बनेगा। He will be a doctor. Friends, आप बी की जगह पर बिकम भी यूज़ कर सकते हैं। He will become a doctor. वह अगले साल इंजीनियर बन जाएगा। He will be an engineer next year. वह टीचर बन जाएगा। He will be a teacher. Friends, अब हम यूज़ सीखेंगे would be plus I N G और will be plus I N G. वह खेल रहा होगा। He would be playing. यहाँ पर हम प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, वह खेल रहा होगा। वह सो रहा होगा। He would be sleeping. वह खेल रहा होता। He would be playing. वह सो रहा होता। He would be sleeping. तो फ्रेंड्स, अब हम यूज़ सीखेंगे फ्यूचर के लिए। वह कल यहाँ खेल रहा होगा। He will be playing here tomorrow. वह अगले महीने यहाँ आ रहा होगा। He will be coming here next month. तो फ्रेंड्स, अगर आप अपने कॉन्सेप्ट और डाउट्स को क्लियर करना चाहते हैं तो आप मेरी tense, passive voice, has to, have to और कंडीशनल सेंटेंस वाली वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें वुड और विल को अलग अलग तरीके से यूज़ किया गया है।
सो फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ वो आपको इंस्टेंटली मिल जाए। और इसके साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट टाइम एक नए लेसन के साथ। So till then, be happy, be relax, catch you later.